राश्ट्र के प्रहरी भी राश्ट्र निर्मान के भागिदार भी रग रग में दौरता जिसके देश प्रेम का जजबा भी प्रबल, शुक्तिशाली और तक पर वो भारतिय सेना अब है परिवर्तन के पतपर भारतिय सेना हर चनोती का सामना करने के लिए एक युवा, अधुनिक, तक्निकी रूप से सक्षम, शक्तिशाली और ततपर सेना के रूप में परिवर्तित हो रही है इस लक्ष को स्वरूप दे रहे है भारतिय सेना के परिवर्तन के पाँच स्थम्भ नवीनी करन, आधुनी की करन और मेकिन इंडिया से टेक्नोलोजीकली सक्षम होती सेना आज बन रही है आत्म निर्भर भारत की पहचान भारतिय सेना ने आटोमेशन और डिजिटाइजेशन को तेजी से अपनाया है आटिफिशल इंटेलिजेंस, ब्लॉक्चेन, कॉन्टम कम्प्यूटिंग, 3D प्रिंटिंग और आटोमेटिद अगनीवीर मैनेजमेंट सॉप्ट्वेर जैसे कदमों दवारा सेना के सिस्टम्स और प्रोसेसेज में आ रहा है बदला बदलते समय करणों को ध्यान में रखते हुए सेना में हो रहे हैं उप्योगी पुनरगठन जो भारत ये सेना को एक एजाइल, मॉडुलर और अनुकूल संगठन में परिवर्तित कर रहे हैं बदलते समय और युद्धे के तरीकों में बदलाओ के साथ सेना में भी बदली है अपनी रणमीतियां और प्रशीक जण के तरीके साइबर इंफरिमेशन और ग्रेजोन वारफेर इद्यादी के साथ-साथ सेना मल्टी डोमेन आपरेशन्स के लिए तयार हो रही है दुनिया के हर कौने से मित्रदेशों के साथ बढ़ती जॉइंट मिलिटरे एक्सिसाइज़ और यूएन पीस कीपिंग में भागिदारी हमारी सेना के विश्विशान्ती में बढ़ते योगदान को दर्शाती है भारती वायू सेना और नो सेना के साथ संयुक्त अभ्यास और संचालन भारती सशुस्त्र सेनाओं को प्रबलता दे रहे हैं समन्वे से हो रहा है सशप्तिकर भारतिय सेना देश की विभिन्न सुरक्षाइवं अनुसंधान संस्थाओं के साथ मिलकर किसी भी संकट का सामना करने के लिए सक्षम और प्रभावी है Infrastructure Development न केवल सुदूर क्षित्रों में सेना की मौजूदगी को सशक्त बना रहा है बलके इन क्षित्रों को मुख्य भूमी से भी जोड़ रहा है प्रधान मंत्री गती शक्ती योजना और Dual Use Infrastructure से इस प्रगती को मिल रही है अतिरिक्त गती सेना के अंदुरों नी निर्मान कारे भी अब और आधोनिक और प्रभावशाली बन रहे है बड़े पैमाने पर बनी करण, सौर उर्जा का इस्तेमाल, छावनियों में EV चार्जिंग का प्रयोजन जैसे प्रयासुंदवारा Clean India, Green India का सपना पूरा हो रहा है मानो संसाधन के क्षेतर में हुई एक एतिहासिक पहल है अग्मी पत हर प्रांथ से युवा, उत्साही और योग्य अग्मी वीर देश के विभिन्ने ट्रेनिंग सेंटर्स में प्रशिक्षन प्राप्त कर रहे हैं ये युवा अग्मी वीर देश की रक्षा में ही नहीं बलके सही कौशल पाकर, राश्टर निर्बान और समाज कल्यान में भी अपना योग्दान देंगे उनके सुरक्षित भाविश्य के लिए सेना और सरकार द्वारा किये गए हैं बहुत से प्रावधान देश की उन्नती एक पंक से उड़ान भरने पर नहीं हो सकती है भारतिय सेना नारी सशक्ती करण के लिए कटी बद्ध है सेना में बढ़ती महिला भागिदारी इसका प्रमान है सिर्फ रणक्षित्र में ही नहीं स्पोर्ट्स और एडवेंचर में भी भारतिय सेना की अबहुत पूर सफलता देश को एक नए मकाम पर पहुचा रही है ये है भारतिय सेना जो समय और समी करण के परिवर्दन के साथ देश की सरक्षा और राष्ट निर्वान के लिए प्रतिबद, प्रबल और परिवर्दन शीव है